इसमार्ट बेट बाई कॉंप्टीशन जो है वो पेपर इस डिजाइन टू टेस्ट यूर पेसेंस ठीक है समझ रहे ना इस तरह से डिजाइन हो तापका पेसेंस चेक करने नहीं इंटलेक्श्वल लेबल चेक करने के लिए वहां फिल्टर लाए पेपर एक फिल्टर है इस में 40,000-50,000 सीट हैं गोवर्मेंट में और प्राइबेट मिला दोगे तो और है तो उतनी सीट हमें चाहिए तो क्रीम पेपर उस तरह से डिजाइन किया जाता है कि क्रीम पुरा बाहर आ जाए ठीक है और बागी प्राइबेट में चले जाए टू ब्लोक्स तीन ब्लोक् प्राइब इस टाइब के प्राइबल्म को मैं आपको जो तीरेटीकल ल लेक्षर है उसमें आपको बताया हो गयाहित है जिसको यह ट्रिक्स नहीं पता है वो क्या करेगा इस स्ट्रगल करेगा चलो तो अगर 5डोग है अ कर्याने एक फोस लगाया एक बाता है contact force between A and B, A and B कहा है भई, A है यह भी है, इसके बिच contact force क्या होता है, नॉर्मल होता है, ठीक है, तो नॉर्मल, चलो, एक बार 4 kg, 2 kg, 1 kg, 14 newton, इस टाइब का problem है, यह समझो, यह 4 kg, 2 kg, 1 kg, और इस पर 14 newton लगा, ठीक है, तो जो trick मैं पढ़ाया था, अगर उस trick से करोगे तो यह लाइन में हो जाएगा, नॉर्मल यह फटा किसी निकल जाएगा, कैसे मैं बताया था, मैंने एक method बताया था, कि, ठीक है, डाइजेस्ट कर जाना, खा जाना, अपने पास रख लेना, जब इस पर 14 newton लगा, तो यह smooth surface है, सभी को पहले acceleration निकाल दो, acceleration कितना हो जाएगा, इस पूरे तीनो ब्लॉग का, acceleration क्या होता, net force upon mass, force कितना लगा, 14 newton, total mass कितना, 4, 2, 6, 7, is equal to 2 meter per second square accelerate करेगा, तीनो ब्लॉग, common acceleration से चलेंगे, अराम से, अब इसको चलने के लिए कितना चाहिए, इसको चलने के लिए चाहिए, 4 mass है, और 2 से multiply करोगे, 4 mass है, और 2 से multiply करोगे, तो 4 दूना, 8 newton चाहिए, तो 14 newton लगा, तो 8 newton अपने पास तक लगा, तो 6 newton आगे भेज देगा, तो 6 newton इसका solution सही है, अब यह 6 newton आगे भेज दिया, और इसको आगे जाने के लिए, और 2, इसका mass है, 2 acceleration है, चाहिए, तो 6 में से 4 निकल गया, तो 2 newton आगे बढ़ गया, यहाँ पर नॉर्मल, 2 newton हो जाएगा, एक लाइन में हो जाएगा, अब जिसको नहीं आएगा, यह method, ठीक है, जिसको नही नहीं आएगा, वो नार्मल वच्चा आइसे करेगा, नार्मल वच्चा आइसे करेगा, इस पर 40 newton लगाया, इसका средy body program बनायेगा, यहाँ नॉर्मल n1 हो गया, 14 newton लग गया, इसका acceleration, 2 meters per second square हो गया, तो equation लिखेगा, की 14 minus n1 is equal to, 14 minus n1 is equal to 2, 2m में इसका 2 और मास इसका 4 is equal to 8 newton that is 14 minus n1 ठीक है तो यह आ जाएगा n1 is equal to 6 newton ठीक है इस तरह से अगर यहां भी निगालना हो तो फिर एक बरावर करेगा इस तरह तीन बार निगालना हो तो तीन बार time consume होगा जबकि इस में थर से बहुत आसानी से हो जाएगा और वो मैं आपको पढ़ाया हूँ